नमस्ते बच्चों, कक्षा सात, विषय गणित और प्रश्नावली है। ग्यारहवीं, इसके पहली जो प्रश्नावली थी उसमें अपने आयत और वर्ग के क्षेत्रफल के और परिमाप के बारे में जाना। अब है ग्यारह पॉइंट दो, इसमें आप त्रिभुज और चतुर्भुज के क्षेत्रफल के बारे में जानोगे। तो जो चतुर्भुज का क्षेत्रफल और त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है? चतुर्भुज का क्षेत्रफल का सूत्र होता है लंबाई आधार गुना ऊंचाई, आधार गुना ऊंचाई, ये होता है आपका चतुर्भुज का क्षेत्रफल। और त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है? एक बटा में दो गुना आधार गुना ऊंचाई, मतलब इससे क्या होता है? आधा होता है। चतुर्भुज के क्षेत्रफल से क्या होता है? आधा होता है। त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटा में दो गुना आधार गुना ऊंचाई, चतुर्भुज के क्षेत्रफल से आधा होता है। इसी पर ही आपके सारे क्वेश्चन है, जल्दी से अपने हल करते हैं। तो देखो क्वेश्चन नंबर एक में इन आकृतियों का आपको क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो पहली आकृति का क्षेत्रफल ज्ञात करना है तो इस आकृति को देखो, आपको इतना सा पार्ट दे रखा है, इतना पार्ट दे रखा है। तो इसका ये क्या है? एक त्रिभुज है, तो इसका निकाल लेंगे, इसका दुगुना कर देंगे, पूरे चतुर्भुज का आ जाएगा ना। तो इसको कैसे करोगे? ये त्रिभुज का क्षेत्रफल है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटा में दो आधार गुना ऊंचाई, दो दुनी चार, सात दुनी चौदह, ये त्रिभुज का है। दूसरे त्रिभुज का भी इतना ही होगा, दोनों का ऐड किया अट्ठाईस सेंटीमीटर स्क्वायर, ये क्या हो गया इस पूरी, ये पूरा क्या हो गया आपका पहली आकृति। इसी तरह सेम दूसरी आकृति है, कर लेना खुद। तीसरी आकृति देखो, चतुर्भुज दे रखा है पूरा, तो चतुर तीसरी आकृति का क्षेत्रफल आधार गुना ऊंचाई, आधार गुना ऊंचाई, तो आधार 2.5 गुना 3.5, दोनों का मल्टीप्लाई करना है। पच्चीस पांच एक सौ पच्चीस, बारह आगे, पच्चीस दिए पिचहत्तर, पांच दो सात और एक सतासी, आठ पॉइंट सात पांच सेंटीमीटर स्क्वायर। इसी तरह ये पूरा चतुर्भुज ही दे रखा है चौथी आकृति में, तो चार पॉइंट आठ गुना पांच आधार गुना ऊंचाई, चार पॉइंट आठ गुना पांच, पांच आठ है चालीस, पांच चौके बीस और चार चौबीस सेंटीमीटर स्क्वायर। इसी तरह ये हो जाएगा। ये आपका है पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन, त्रिभुज के क्षेत्रफल ज्ञात करनी है, और त्रिभुज के क्षेत्रफल क्या होते हैं फिर? एक बटा में दो आधार गुना ऊंचाई, दो दूनी चार, दो तीय छह सेंटीमीटर स्क्वायर। इसी तरह इसको करोगे एक बटा में दो आधार गुना ऊंचाई, इसको इससे काट दोगे तो एक पॉइंट छह आ जाएगा। सोलह पाँच अस्सी होते हैं, जीरो कट जाएगी, आपके पास बच जाएगा आठ सेंटीमीटर स्क्वायर। इसी तरह इसको करोगे एक बटा में दो आधार गुना ऊंचाई, दो दूनी चार, दो तीय छह सेंटीमीटर स्क्वायर।
इसको करोगे एक बटा में दो, आधार गुणा ऊंचाई, दो से दो कट गए, कितना बचा? तीन सेंटीमीटर स्क्वायर। ये इस प्रकार आपके ये त्रिभुज के क्षेत्रफल हैं जो ज्ञात करने वाले। ये आपका पहला और दूसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन पहले दूसरे की तरह। उसमें क्या दे रखा था? आधार और ऊंचाई दे रखी थी, क्षेत्रफल ज्ञात करना था। इसमें क्या करना है आपको? क्षेत्रफल दे रखा है और आधार और ऊंचाई में से एक चीज दे रखी है। तो देखो पहला क्वेश्चन कैसे हल करेंगे। आपको क्या दे रखा है? आधार दे रखा है बीस गुना ऊंचाई, किसके हैं? चतुर्भुज के ना, तो गुना ऊंचाई इक्वल टू दो सौ छियालीस। एक्स की वैल्यू निकालनी है दो सौ छियालीस बटा में बीस, दो सौ छियालीस बटा बीस, जीरो को काटा पॉइंट लग जाएगा, भाग दे दोगे तो बारह पॉइंट तीन, कितनी आ गई? बारह पॉइंट तीन सेंटीमीटर। इसी तरह सेम अगला क्वेश्चन है, पंद्रह गुना एक्स इक्वल टू कितना दे रखा है? एक सौ चौपन पॉइंट पाँच। एक्स की वैल्यू निकालनी है एक सौ चौपन पॉइंट पाँच अपॉन में पंद्रह, पंद्रह एक पंद्रह, भाग नहीं जाएगा तो जीरो पॉइंट पंद्रह तीन पैंतालीस, कितना आ गया? दस पॉइंट तीन सेंटीमीटर। क्या करना है? बस सीधी सी बात समझो। समझाने का मतलब मेरा ये था कि समांतर चतुर्भुज में आपको क्षेत्रफल दे रखा है और एक चीज दे रखी है आधार व ऊंचाई में से, तो आप क्षेत्रफल में उस चीज का भाग दे दो। क्षेत्रफल में जो भी वैल्यू दी है, चाहे आधार की चाहे ऊंचाई की, उसका क्या कर दो? भाग दे दो। आपका क्वेश्चन हल। ये है तीसरा क्वेश्चन। चौथा क्वेश्चन थोड़ा सा देखो, चौथे क्वेश्चन में आपको क्या दे रखा है? पंद्रह दे रखा है। चौथा क्वेश्चन पंद्रह दे रखा है, ऊंचाई नहीं दे रखी, क्षेत्रफल दे रखा है सतासी। तो क्षेत्रफल इक्वल टू क्या होता है? एक बटा में दो आधार गुना ऊंचाई। इसमें तो क्या करना था? सीधा ही भाग देना था। अब इसमें क्या करना है? जो भी क्षेत्रफल दिया है उसको दो से गुना, क्योंकि दो ये वाला है, ये भाग में है, इस साइड गुना में जाएगा, और ये पंद्रह गुना में है, इस साइड भाग में आएगा। पहले क्या करना है? दो से गुना करना है और फिर जो भुजा दे रखी है, चाहे आधार चाहे ऊंचाई, फिर उससे भाग देना। इन क्वेश्चनों को तो इस प्रकार आपको हल करना है कि त्रिभुज का दे रखा है। आप दोबारा सुनो कि चतुर्भुज है, उसका आपको क्षेत्रफल दे रखा है और एक भुजा की लंबाई दे रखी है, चाहे आधार चाहे ऊंचाई। तो आप क्या करो, क्षेत्रफल में उसका भाग दे दो, आपका उत्तर आ जाएगा। ये तो है चतुर्भुज की बात। त्रिभुज की बात आती है तो क्षेत्रफल को पहले दो से गुना करो और फिर भाग दो, जो भी वैल्यू दे रखी है फिर भाग दो तो आपका उत्तर आ जाएगा। ये चौथा और पांचवा क्वेश्चन आपने हल करने हैं, बहुत ही इजी है। इसके बाद देखो पांचवा क्वेश्चन। पांचवा क्वेश्चन क्या दे रखा है? पी क्यू आर इस प्रकार दे रखा है। आपको क्या दे रखी है? एस आर दे रखी है बारह सेंटीमीटर, एस आर दे रखी है बारह सेंटीमीटर, और ये आपको यहाँ से ये दे रखा है सात पॉइंट छह। तो ये चतुर्भुज है, चतुर्भुज में ये दे रखी है और ये दे रखी है, तो आपका क्षेत्रफल क्या होगा चतुर्भुज का? आधार गुणा ऊंचाई बारह गुणा सात पॉइंट छह।
बारह ठीक है, बहत्तर, दो, हौसला बच्ची सात, बारह सात है, चौरासी चौरासी में आप सात जोड़ोगे तो आपके पास कितना आ जाएगा? इक्यानवे इक्यानवे पॉइंट दो मीटर है तो सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर स्क्वायर। समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल आधार गुना ऊंचाई, आधार गुना ऊंचाई, ये आपका पांचवा क्वेश्चन। इसके बाद देखो छठा और सातवां क्वेश्चन दे रखे हैं। छठा क्वेश्चन में आपसे क्षेत्रफल दे रखा है, क्षेत्रफल दे रखा है, ए बी की लंबाई दे रखी है पैंतीस, क्षेत्रफल दे रखा है चौदह सौ सत्तर और आपसे पूछिए डीएल, डीएल ये लंबाई ऊंचाई है, आधार दे रखा है पैंतीस, पैंतीस गुना एक्स, वही समांतर चतुर्भुज है, एक्स का मान निकालना है तो चौदह सौ सत्तर में क्या करना है, पैंतीस का भाग देना है, सात पाँच पैंतीस, सात दूनी दस, पाँच चौके बीस, पाँच दूनी दस, एक्स का मान कितना आ गया बयालीस सेंटीमीटर, कितना आ गया बयालीस सेंटीमीटर। फिर बी एम निकालनी है, बी एम ये निकालनी है तो आपको क्या दे रखी है, ये दे रखी है, वही बात है कि चौदह सौ सत्तर इक्वल टू उनचास गुना एक्स, एक्स की वैल्यू निकालनी है तो चौदह सौ सत्तर में उनचास का भाग दे दो, आपके पास एक्स की वैल्यू, बी एम की वैल्यू आ जाएगी। ये है छठा क्वेश्चन। सातवां क्वेश्चन, त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। त्रिभुज का क्षेत्रफल, ये आपके पास है त्रिभुज, क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो देखो ये कोण कितने डिग्री का है, नब्बे डिग्री का है। तो नब्बे डिग्री का जो कोण है वही क्या होता है, लंब होता है, वही उसकी क्या होती है, ऊंचाई होती है। तो इस त्रिभुज की ऊंचाई क्या होगी, पांच, उसके लिए आधार क्या होगा, बारह। आपको ये पहचानना आना चाहिए और कुछ भी नहीं है इसमें कि यदि कोई भी त्रिभुज हो चाहे चतुर्भुज हो, उस पर जो सीधा लंब होता है वो कितने डिग्री का कोण बनाता है, नब्बे डिग्री का। तो उसकी ऊंचाई वही होती है जो नब्बे डिग्री का कोण बनाए। तो ये नब्बे डिग्री का कोण बनाता है, ये इसकी क्या है, ऊंचाई। तो आपको ये पहचान आ गई, तो ये क्वेश्चन हल हो गया। दो छह के बारह, छह पांच तीस सेंटीमीटर स्क्वायर। इस क्षेत्रफल, त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या हो गया, एक सौ, सॉरी तीस सेंटीमीटर स्क्वायर। इस प्रकार इस प्रश्नावली में अपने त्रिभुज और चतुर्भुज के बारे में जाना। तो चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है, आधार गुना ऊंचाई। त्रिभुज का एक बटा में दो आधार गुना ऊंचाई। क्षेत्रफल दे रखा हो, एक भुजा की लंबाई दे रखी हो चतुर्भुज में तो सीधा भाग करना है, और त्रिभुज में दे रखा हो तो पहले दो से गुना करोगे और फिर भाग करोगे। तो आपकी ये ग्यारह पॉइंट जो दो प्रश्नावली है ये पूरी हुई। धन्यवाद।